हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न के फिलर्स, और इस तरह के फिलर्स इस समय बैंकिंग और ssc दोनों ही एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। तो चलिए करते हैं इन फिलर्स को, क्वेश्चंस को। देखिए, ये क्वेश्चन है और इन क्वेश्चंस में दो सेंटेंस दिए रहते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक सेंटेंस ये दिया है और सेकंड सेंटेंस ये दिया है, और इन दोनों ही सेंटेंसेस में एक वर्ड आपको पिक करना है जो कि इन दोनों ही फिलर्स में अप्रोप्रिएट रहे या फिट रहे, और दोनों ही सेंटेंसेस में इसका मीनिंग जो है वो से अच्छा, वो सही निकलना चाहिए। अब जैसे यदि आप यहाँ से पढ़ें if I receive, ठीक है, सर्विस, तो इसमें ट्रिक क्या होती है, ये जो वर्ड्स होते हैं, एक ये वर्ड है और एक ये वर्ड है, इन वर्ड से कंबाइन करके आपको देखना पड़ता है कि मीनिंग इसमें क्या निकल रहा है। अब देखिए, यहाँ पर एक वर्ड दिया है सर्विस, तो सर्विस के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है आपको एक ये देखना है। अब देखिए, यहाँ पर सर्विस के साथ सर्विस कैसी हो सकती है, सर्विस अनइंथुजियास्टिक हो सकती है, मतलब जिसमें अनरिस्पॉन्सिव हो सकती है सर्विस, ठीक है। तो अनरिस्पॉन्सिव के लिए हम लैक एडाइस्कल वर्ड लगा सकते हैं। इस तरह के फिलर्स को करने के लिए आपकी वोकेबलरी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि यदि आपकी वोकेबलरी अच्छी है तो एलिमिनेशन करके भी इन वर्ड्स को आप आराम से, इन क्वेश्चंस को आप आराम से कर सकते हैं। I hope the medicine is not causing you to be sleepy and lackadaisical. Lackadaisical का अर्थ लेजी भी होता है। तो इस सेंटेंस का मतलब निकला कि मुझे उम्मीद है कि ये मेडिसिन आपको स्लीपी और लेजी नहीं बना रही है। तो लैकडाइस्कल जो वर्ड है वो यहाँ पर भी आ जाएगा और यहाँ पर भी फिट हो जाएगा। तो उस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है। ये सारे वर्ड्स आप याद करें, ये सारे वर्ड्स आपको मेरी जो 6 ई बुक्स की वोकेबलरी की सीरीज़ है उसमें सारे वर्ड्स ये मिल जाएंगे। इन ई बुक्स को आप 99 रुपीज़ में आप ले सकते हैं, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा और पेटीएम के थ्रू भी इनको ले सकते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। There are passages in the system but it is now rapidly becoming a major thoroughfare. देखिए, थॉरोफेयर क्या होता है? थॉरोफेयर होता है एक आम रास्ता जहां से लोग गुजरते हैं। पैसेज भी एक रास्ता ही होता है, ठीक है। तो उसकी बात हो रही है, there are passages in the system but it is now rapidly becoming a major thoroughfare. ये धीमे धीमे एक बड़ा आम रास्ता बनता जा रहा है। तो यहाँ पर क्या दिया है? बट दिया है। बट का मतलब है कि यहाँ पर इसमें कुछ कॉन्ट्रास्टिंग हम बता रहे हैं। हालांकि ये रैपिडली बहुत जल्दी से एक थॉरोफेयर बनता जा रहा है, लेकिन यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हम बता रहे हैं। मतलब यहाँ पर आपको एक नेगेटिव वर्ड चाहिए। तो नेगेटिव वर्ड क्या हो सकता है? देखिए, पिनेकल तो हो नहीं सकता पैसेजेस के अंदर, क्योंकि पिनेकल का अर्थ तो होता है चोटी। बिवाइल्डर मतलब भटका हुआ, एग्जस्परेटेड मतलब जिसको इरिटेट कर दिया है, अमेज मतलब आश्चर्यजनक। ऑब्स्क्यूर हो सकता है, क्योंकि ऑब्स्क्यूर का मतलब होता है आउट ऑफ साइट या अस्पष्ट, अनक्लियर।
तो यहाँ पर ऑब्सक्यूर आ सकता है। अब आगे वाला सेंटेंस देखते हैं, though these reasons were very insufficient and obscure. देखिए रीजन जो होते हैं वो इनसफिशिएंट भी हो सकते हैं और ऑब्सक्यूर भी हो सकते हैं, नो अनक्लियर रीजंस। तो इसलिए ऑब्सक्यूर यहाँ पर भी आ सकता है, जिसका मतलब होता है अनक्लियर, और ऑब्सक्यूर यहाँ पर भी आ सकता है। तो इसलिए इसमें जो आंसर आपका होगा वो होगा ई। इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है और कॉमनली ये सेंटेंसेस इस तरह के आपके बैंकिंग एग्जाम्स में और ssc exams में और दूसरे सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन हम देखते हैं, He had the imagination that invested with personal being and ethical qualities the most notions. अब नोशंस जो होते हैं, नोशंस का अर्थ होता है ओपिनियन या विचार, ठीक है, वो कैसे हो सकते हैं। नोशंस विम्सिकल भी हो सकते हैं, बेतुके भी हो सकते हैं, एब्स्ट्यूज भी हो सकते हैं। एब्स्ट्यूज का मतलब होता है हार्ड टू अंडरस्टैंड, ठीक है। वायलेंट नोशंस नहीं हो सकते, ट्रैंक्विल नोशन नहीं हो सकते, मॉडरेट नोशन नहीं हो सकते। तो ये तीनों ऑप्शन इसमें नहीं आएंगे, इन दो में से कोई एक आ सकता है, या तो विम्सिकल या एब्स्ट्रूस। अब सेकेंड सेंटेंस हम पढ़ते हैं, This investigation was first published in 1824 and in abstruse and difficult form. Abstruse का अर्थ होता है डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, और यहाँ पर भी डिफिकल्ट वर्ड ही दिया है, डिफिकल्ट फॉर्म। तो डिफिकल्ट फॉर्म का जो इक्विवेलेंट वर्ड होगा वो होगा एब्स्ट्रूस। एब्स्ट्रूस का अर्थ होता है डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, तो इसलिए एब्स्ट्रूस जो वर्ड है वो यहाँ पर भी फिट हो रहा है और सेकेंड वाले ऑप्शन में भी फिट हो रहा है, इसलिए सही इसका आंसर होगा एब्स्ट्रूस। विम्सिकल का अर्थ होता है अनस्टेबल, और अनस्टेबल इसका मतलब होता है वायलेंट, ट्रैंक्विल और मॉडरेट वर्ड यहाँ पर नहीं आएंगे। तो इस तरीके से इन वर्ड्स को करना है। क्वेश्चन नंबर 4 देखने हैं। Moreover his attention was engaged on studies which ultimately led to his doctrine of heat. Doctrine क्या होता है? डॉक्ट्रिन एक सिद्धांत होता है, प्रिंसिपल होता है। और हीट वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? हीट के साथ देखिए, हीट जो होती है वो लेटेंट हो सकती है, ठीक है, तो लेटेंट वर्ड जा सकता है। लेकिन सेकंड हम देखते हैं, while possessing considerable gifts of mind and a latent fund of energy. Latent fund of energy मतलब छुपी हुई एनर्जी। तो यहाँ पर लेटेंट वर्ड भी यहाँ पर भी आ रहा है और यहाँ पर भी आ रहा है, तो इसलिए इसमें जो सही आंसर होगा वो लेटेंट होगा। हीट जो है वो वेग, ओपेक, ओपेक वर्ड तो आ ही नहीं सकता हीट के साथ, ऑब्वियस नहीं आ सकता, स्टिग्मेटिक नहीं आ सकता, ठीक है। लेटेंट वर्ड इसमें सही आएगा और यहाँ पर भी फिट हो रहा है और यहाँ पर भी फिट हो रहा है, तो इस तरीके से इसका आंसर होगा आपका लेटेंट।
क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। I am sure God has forgiven their little transgressions and the two of them are for their actions. देखिए सेंटेंस का क्या मतलब निकल रहा है। I am sure कि गॉड ने फॉरगिव कर दिया है, और गॉड गिव किस चीज़ को फॉरगिव करता है? जब हमसे कोई गलती हो जाती है, हमसे कोई लैप्स हो जाता है तो उसको फॉरगिव करता है। तो ट्रांसग्रेशन का जो मतलब निकलेगा वो क्या निकलेगा? लैप्स निकलेगा। And the two of them are for their actions, क्या मतलब निकलेगा यहाँ पर? यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जिसका मतलब हो कि उनमें से जो दो लोग हैं वो उनको पश्चाताप फील हो रहा है, उनको सॉरी फील हो रहा है अपने एक्शंस के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको पश्चाताप का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए। ठीक है, सेकंड देखते हैं। At the airport the meter register 9 pounds and of course he had said 6 or 7। I have a sense now of his feeling somewhat और परहैप्स ओनली अबेस्ड। तो अबेस्ड का मतलब भी शर्मिंदा होना होता है, तो अबेस्ड का इक्विवेलेंट वर्ड यहाँ पर चाहिए जो कि होगा आपका कॉन्ट्राइट, क्योंकि कॉन्ट्राइट का अर्थ होता है कि आप सॉरी फील कर रहे हैं, आपको पश्चाताप है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा कॉन्ट्राइट, क्योंकि कॉन्ट्राइट फर्स्ट में भी आ रहा है और सेकंड में भी फिट हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Defiance was so sweetly uttered. Defiance का मतलब चेतावनी देना या किसी को चैलेंज करना, उसको हम डिफाइंस बोलते हैं। Sophia watched astonished at the display and almost didn't prep herself for her first encounter. देखिए डिस्प्ले जो होता है और डिफाइंस जो होता है, डिफाइंस और डिस्प्ले, इसके साथ हम ब्लेटेंट वर्ड लगा सकते हैं क्योंकि ये खुलेआम हो सकता है। डिफाइंस जो होता है, किसी को चैलेंज करना, वो खुलेआम हो सकता है या ओपनली हो सकता है। ठीक है, डिस्प्ले भी ओपनली हो सकता है। तो इसलिए यहाँ पर ब्लेटेंट वर्ड जो है इसका मतलब होता है खुलेआम या ओपनली, और डिस्प्ले के साथ भी ये वर्ड जा सकता है और यहाँ पर भी ये वर्ड जा सकता है। तो इसलिए ब्लेटेंट जो होगा वो सही इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। So long as they were powerful the crown had treated with them but when once their power began to. अब यहाँ पर एक सिंपल सा कॉमन सेंस यदि हम लगाएं तो हमें पता पड़ जाएगा कि यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं। As long as they were powerful the crown had treated with them, but मतलब एक तरफ हम बात कर रहे हैं कि एक टाइम पर जो क्राउन था वो पावरफुल था, but when once their power began to, लेकिन एक बार जब उनकी पावर शुरू हो गई, तो यदि हम कॉमन सेंस अप्लाई करें तो इसका मतलब होगा कि यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो डिक्रीज से या गिरने से संबंधित हो, और उससे संबंधित जो वर्ड है वो है ड्विंडल।
तो ड्विंडल वर्ड यहाँ पर आ सकता है। सेकंड वाला हम देखते हैं, these latter are few in number and some of them barely suffice for purpose of agriculture, irrigation and in summer dwindle down to small nils. यहाँ पर भी हम नंबर की नीचे गिरने की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें ड्विंडल जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना है। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। He his last remaining strength took hold of his left hand and with his right and reached the bushes. यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं? यहाँ पर देखिए एक व्यक्ति के संबंध में हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर इसके बारे में ये बोल रहे हैं कि उसने इस व्यक्ति ने कहीं पर कोई मुकाबले को कोई अटैक का सामना किया है और वहाँ पर इसने अपनी शक्ति को गैदर करके कुछ लड़ाई लड़ी है। इस तरह से यहाँ पर इस सेंटेंस से पता पड़ रहा है। His last remaining strength took hold of his left hand and with his right and reached the bushes. तो यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो जिसमें ये बताया जा रहा हो कि उसने अपनी हिम्मत जुटाई। गैदर से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए यहाँ पर आपको। सेकंड सेंटेंस पढ़ लेते हैं। Lettington was to be tried but his arm friends. यहाँ पर भी गैदर्ड से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए। उसके आर्म जो फ्रेंड है वो वहाँ पर इकट्ठे हो गए काफ़ी सारी संख्या में। And secure in the castle he and Kick Ready upheld the cause of Mary. तो यहाँ पर भी एक्चुअली आपको गैदर से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए और गैदर से रिलेटेड जो वर्ड है वो है आपका मस्टर्ड। ठीक है, मस्टर्ड करेज होता है, मस्टर्ड स्ट्रेंथ होती है। उसी तरीके से यहाँ पर आपका फर्स्ट एंड सेकंड में मस्टर्ड जो वर्ड है वो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। She into the food on her plate. Into के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? इनटू के साथ हिडन इनटू नहीं जा सकता, ड्राउन इनटू नहीं जा सकता, सैंक इनटू नहीं जा सकता, प्लंज इनटू जा सकता है, कैप्ट इनटू नहीं जा सकता। तो प्लंज वर्ड यहां पर आ सकता है। सेकेंड हम देखते हैं, she shivered despite her lamb's wool coat, her hands plunge deep into pocket. Plunge का मतलब क्या होता है? प्लंज का मतलब टूट पड़ना होता है। और देखिए यहाँ पर प्लंज का एकदम सही मीनिंग निकल रहा है। She plunge into the food on her plate. Plate पे उसके जो फूड रखा हुआ था उस पर वो टूट पड़ी। और प्लंज का मतलब नीचे या कहीं पर उसको एंटर कराना किसी चीज़ को, प्लंज इनटू। तो यहाँ पर भी प्लंज का एक सेंस निकल रहा है। She shivered despite her lamb's wool coat, her hands plunge deep into. यहाँ पर भी इनटू आ रहा है एक्चुअली। देखिए यहाँ पर भी इनटू है और यहाँ पर भी इनटू है, और इनटू के साथ प्लंज वर्ड जा सकता है, तो इसलिए प्लंज इसमें सही आंसर आपका होगा।
क्वेश्चन 10 देखते हैं, let everyone mind his own business and to be what he was made. मतलब इस सेंटेंस का मतलब ये है कि हर किसी को अपने आप से मतलब रखना चाहिए और वो बनना चाहिए जिसके लिए उसको बनाया गया है। To be what he was made. तो यहाँ पर एफर्ट से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए actually. Do not stay to be an overseer of the poor but to become one of the worthies of the world. यहाँ पर भी ट्राई से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए कि गरीबों को केवल देखते मत रहो, उनके लिए कुछ करने की सोचो, ये सेंटेंस का मतलब है। तो यहाँ पर एक्चुअली ट्राई और एफर्ट से रिलेटेड वर्ड चाहिए, तो देखते हैं फिट करके। Let everyone mind his own business and endeavour to be what he was made. Endeavour word आ सकता है यहाँ पर, देखते हैं। Do not stay to be an overseer of the people but endeavour to become. ठीक है, एंडेवर का होता है एक ईमानदार प्रयास करना, तो इसलिए एंडेवर वर्ड यहाँ पर सही रहेगा। वैसे ट्राई भी दिया है, try to become, try to be what he was made, try भी इसमें आ सकता है, लेकिन एंडेवर वर्ड सही रहेगा क्योंकि एंडेवर एक उसका मतलब होता है कि किसी चीज़ के लिए एक ईमानदार प्रयास करना, तो इसलिए इसमें आपका फर्स्ट जो आंसर है वो होगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस आपको करना है। ये क्वेश्चन ssc में भी पूछे जाते हैं, बैंकिंग एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं, और इस वीडियो को आप कई बार देखिए, ये इस तरह से सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ जाएंगे। और यदि आप प्रोफेशनल तैयारी करना चाहते हैं बैंक po की, clerk की और ssc exam की, तो आप हमारा ई कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसके रिगार्डिंग आप मुझे कॉल और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं इस नंबर पर। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर आप लाइक करें और शेयर करें यदि ये वीडियो क्लास आपको अच्छा लगा, और इस चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, English advantage YouTube channel को, ताकि सभी वीडियो क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.